नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत एक बार फिर से आपके अपनी यूटूब चैनल पर दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आया ठारा जुलाई दो हजार बाईस से बनने वाले हरियाना करेंट अफियर से सम्बंदित सभी मैत्रपुन क्वेशन अंसर जो की आप से आने वाले कंपेटिशन एकजाम में पूछे जा सकते है इन हरियाना की रहने वाले बागवानी देवी के द्वारा इंगलेंड में आयोजित वर्ल्ड मास्टर एथिलेटिक्स चैंपियनशीप में कितने मैडल जीते गए है तो दोस्तों इसको प्सन नमबर आपका ए रहेगा यानि तीन मैडल अरियाने की रहने वाले बागवानी देवी के द्वारा इंगलेंड में आयोजित वर्ल्ड मास्टर एथिलेटिक्स चैंपियनशीप में तीन मैडल जीते गए है और ये तीन मैडल इन मेंसे आपका एक सवन और दो ब्रॉंज सामी है बगवानी देवी के द्वारा 100 मिटर की दोड में gold medal जीता गया है और इन्होंने 100 मिटर की दोड को 24.74 मिनी सेकेंड में 100 मिटर की दोड को पूरा किया है और बगवानी देवी 93 साल की उमर में ऐसा करने वाली पहली महीला बन गई है और इसके अलावा इन्होंने डिसकस थ्रो में ब्रोंज मैडल और गोला फैंक इन दोनों में इनके द्वारा ब्रोंज मैडल जीता गया है और इसका आयोजन इंगलेंड में किया गया था नेच्ट क्वेस्टन है चेन्ने में आयोजीत नेशनल बोक्सिंग चेंपियन सीप में किसके द्वारा गोल्ड मैडल जीता गया है तो दोस्तो इसका राइट अंसर रहेगा प्रांजल के द्वारा चेननाई में आयोजीत नेशनल बोक्सिंग चेंपियनशीप में 70 किलोग्राम काटेगरी में गोल्ड मैडल जीता गया है नेक्ट क्वेशन है अंडर ट्वेंटी एशन कुस्ती चेंपियनशीप में हारियाना के खिलाडियों के द्वारा कितने पदक जीते गई है और भारत के द्वारा इसमें 10 पदक जीते गई बारत ने इसमें एक सवन पांच सिल्वर और चार बरोंज जीते है और बारत का इसमें दूसरा स्थान रहा है जबकि पहले नंबर पर इरान और तीसरे नंबर पर कजाकिस्तान देश रहा है खेलो इंडिया यूथ गेम्स में हरियाना ने चोथे संसकन में कितने मैडल जीते है तो दोस्तो इसका राइट अंसर रहेगा आपका 137 मैडल और हरियाना खेलो इंडिया यूथ गेम्स के चोथे संसकन में पहले नंबर पर रहा है और इन 137 पदकों में से 52 गोल्ड, 49 सिल्व और 46 ब्रोंज सामिल है और खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयो जन हर्याना के पंच्कुला जिले में किया गया और खेलो इंडिया यूथ गेम्स का पहला संस्कंद दिल्ली में किया गया था 2018 में अब की बार 2022 का ये है चोथा संस्कंद था नेस्ट क्वेस्टन है पावर नूर्मी गेम्स 2022 में नीरत चोपडा के द्वारा कौन सा मैडल जीता गया तो दोस्तों पावर नूर्मी गेम्स 2022 में नीरत चोपडा के द्वारा सिल्वर मैडल जीता गया है और इन्होंने इस games में 89.30 meters भाला फैका है और इसके ठाव़ा नीरेचोपडा के द्वारा Diamond League में Silver Pedak जीता गया है और इन्होंने इसमें 89.94 meters भाला फैका है और नीरेचोपडा के द्वारा Tokyo Olympic 2020 में भारत के लिए इन्होंने Gold Medal जीता था और Tokyo Olympic 2020 में इन्होंने 87.58 मीटर भाला फैंगा था और हर्याना के रहने वाले नीरचोपड़ा का संब्द पानिपत जीले के गाउं खंडरा से है Next question है सूचना जन संप्रक और भासा वी भाग के सचिव किसे बनाया गया है? तो दोस्तो इसका राइट अंसर हैगा आपका option number C यानि वर्षा खांगवाल को सूचना जन संप्रक और भासा वी भाग के सचिव बनाया गया है यानि option number C आपका राइट रहेगा Next question है विकास एम पंचायत विभाग का मुक्या सचिव का अतिरिक्त कार्याबर किसे दिया गया है तो दोस्तो इसका राइट अंसर रहेगा सुमित मिस्रा को विकास एमपंचायत विभाग का मुख्य सचीव का अतरिक्त कार्याबार भी स्वंपा गया है हर्याना करमचारी चेन आयोग के नए सेकरेटरी किसी नियूक्त किया गया है तो दोस्तो इसका राइट अंसर रहेगा आपका दलजीत सिंको जिसे हर्याना क्रमचारी चेन आयोग का नया सेक्रेटरी बनाया गया है नेक्ट क्वेस्टन है पर्देश के वर्तमान मुख्य सचीव कौन है तो दोस्तो वर्तमान में पर्देश के मुख्य सचीव है संजीव कोसल कि यहान है कि कि जीले में 33 1 महोत्षव मनाया जाएगा क य दोस्त दोस्त इसका राइट अंसर रहेगा आपका ओप्सन नमबर से यानि हार्यान के क्रुग 66 जीले में 73-1 महोत्सव मनाया जाएगार कुछ 76 जीले किस्तापना 1973 में की गई थी नेश्ट क्वेसिन है परदेश के द्वाराप 75 वरत से अधिक आयू के पेडो के संरक्षन के लिए कितनी पैंसन परदान की जा रही है तो दोस्तो इसका राइट अंसर रहेगा आपका 2500 रुपे जो कि सरकार के द्वाराप 75 वरत से अधिक आयू के पेडो के संरक्षन के लिए 2500 रुपे की रासी परती वरत परदान की जा रही है और हर्याना इस योजना को लागू करने वाला देश का पहला राज्या बन गया है नेश्ट प्रदेश का वरिक्सो का आवरण कितना कम हो गया है तो दोस्तो वरतमान में परदेश का आवरण आपका लगबग 140 किलोमेटर स्केर कम हो गया है यानि नई रिपोर्ट के अनुसार हर्याने का वरिक्सो का जो आवरण था आपका 140 किलोमेटर स्केर कम हो गया है हर्याना परदेश का 1565 वरग किलोमेटर स्केर वरिक्सो का आवरण था जो की अब गटकर 1425 किलोमेटर स्केर रहा गया है यानि 140 km2 की कमी आई है नेक्स्ट क्वेशन है परदेश की वन नीती कब बनाई गई थी तो दोस्तो इसका राइट अंसर हैगा आपका 2006 में परदेश की वन नीती बनाई गई थी और इस नीती का मुख्य उदिष स्था था कि परदेश की 26 यह थी आपकी 2006 की नीती लेकिन वर्तमान में आपका यह 145 km2 और गट गया है नेक्ट क्वेस्टन है परदेश में वनों का सरवादिक छेतर फल वाला जीला कौन सा है तो दोस्तों सरवादिक छेतर फल वाला जीला पंच्कूला जीला है जब कि सबसे कम वनों का सरवादिक छेतर वाला जीला आपका पानिपत जीला है नेश्ट क्वेस्टन है छेतर फल के हिसाब से देश का सबसे बड़ा वन छेतर किस राज्य का है तो दोस्तों देश का सबसे बड़ा वन छेतर मध्या परदेश राज्य का है नेक्ट क्वेस्टन है परियावन तथा जलवायू परिवर्तन तथा वन वी भाग किसके पास है तो दोस्तो इसका राइटन से रहेगा आपका परियावन तथा जलवायू परिवर्तन का वी भाग वरतावान में मुख्या मंत्री मनोडलाल खट्टर के पास है जबकि वन वी भाग कवरपाल के पास है नेक्स्ट क्वेस्टन है हर्यानप परदेश में इस बार होने वाली पंचायत चुनाओ में कितनी ग्राम पंचायते होगी तो दोस्तो इसका राइट अंसर रहेगा आपका ओप्सन नंबर सी यानि 6228 पंचायत जो कि आपकी परदेश में होने वाले पंचायती चुनाओ में अब की बार 6228 पंचायते का चुनाओ लड़ा जाएगा इससे पहले आपकी हर्याना में ग्राम पंचायतो में यानि चुनाओ होने में ग्राम पंचायतो कि संक्या 6205 थी अब इससे बढ़ा कर 6228 किया गया है यानि लगबग 23 ग्राम पंचायतो की बड़ोतरी हुई है सबसे अधिक ग्राम पंचायतों वाला जीला कौन सा है तो दोस्तों सबसे अधिक ग्राम पंचायतों वाला जीला यमुना नगर जीला है और सबसे कम ग्राम पंचायतों वाला जीला फरीदाबाद जीला है यमुना नगर जीले में ग्राम पंचायतों की संक्या 490 है जबकि फरीदाबाद में ग्राम पंचायतों की संक्या सो है नेक्ट क्वेस्टन है परदेश के वरतमान राज्य चुनाव आयुक्त कोन है तो दोस्तों परदेश के वरतमान राज्य चुनाव आयुक्त है दनपत सीन नेक्ट क्वेस्टन है पंचायती राज की सूची में आता है तो दोस्तों पंचायती राज 11 सूची में आता है सविदान का कौन सा अनुछेद राज्य को ग्राम पंचायते स्तापित करने का आदेश देता है तो दोस्तो इसका right answer हैगा आपका अनुछेद 40 जो की राज्यों को ग्राम पंचायते स्ताफित करने का आदेश देता है जब की ग्राम पंचायतों का वर्णन अनुछेद 243 में किया गया है नेक्ट क्वेस्टन है पंचायती राज किस सूची का विसा है तो पंचायती राज राज्य सूची का विसा है नेक्ट क्वेस्टन है हर्याना के किस जीले में मुक्यमंत्री मनोडलाल के द्वारा सुरज कुंड मिस्तित राज हंस होटल में आज जे तीन द्वीसिया पर सिक्षन सीवर का उदगाटन किया गया है तो दोस्तो इसका राइट अंसर रहेगा आपका ओप्सन नमबर बी यानि फरीदाबाद जीले में हर्याना के फरीदाबाद जीले में मुक्यमंत्री मनोडलाल के द्वारा सूरज कुंड मिस्तित राज हंस होटल में आयोजी तीन द्वीशिया पर सिक्षन सीवर का उदगाटन किया गया है नेक्ट क्वेस्टन है डॉक्टर राजिंदर परसाद के सपनों का सहर कौन सा जीला कहलाता है तो दोस्तो इसका राइट अंसर रहेगा आपका फरिदाबाद जीला जो की डॉक्टर राजिंदर परसाद के सपनों का सहर कहलाता है नेक्ट क्वेस्टन है दो हजार बाईस में कोन से सूरज गूंड मेले का आयोजन किया गया है तो दोस्तो दो हजार बीस में पैतिसमें सूरज गूंड मेले का आयोजन किया गया जबकि दो हजार बीस और इकिस में कोविड नाइंटीन की वज़े से सूरज गूंड मेले का आयोजन नहीं किया गया था और 2022 में थीम राज्य जम्मू कस्मीर रहा है जबकि पार्टनर कंट्री उजबेगिस्तान रहा है नेक्ट क्वेसिन है कवरपाल गुजर का संबंद किस जीले से है तो दोस्तों कवरपाल गुजर का संबंद हरियाना के फरिदाबाद जीले से है नेस्ट क्वेस्टन है बजरी खनीज का सरवादिक उत्पादन किस जीले में होता है तो दोस्तों बजरी खनीज का सरवादिक उत्पादन भी फरीदाबाद जीले में किया जाता है नेक्ट क्वेस्टन है जो आप सभी के लिए करपया कोमेंट करके जरूर बताईए कि हर्याना पर्दिश के किस चीले में बाहरतिय संगीत का म्यूजियम बनाया जाएगा हमारे पास फोरोप्सन, अंबाला, करणाल, पंचकुला या पानीपत में नेक्ट क्वेस्टन है जो कि आपको कल की वीडियो में पूछा गया था कि हर्याना करमचारी चेन अयाओ के नए सेकरेटरी किसे न्यूक्त किया गया है तो दोस्तो इसका राइट अंसर रहेगा आपका दलजीत सिंग को यानि इसा कमबोज की जंगा दलजीत सिंग को निया से रहेगा और HSC के वरतमान चियर्मैन बोपाल खदरी है तो फिलाल के लिए दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए कोमेंट कीजिए सेयर कीजिए और सस्क्राइब कीजिए माजी साइस को वीडियो देखने के आप सभी लोगों का थन्यवाद